पूज़ा आर्चना पूज़ा आर्चना और वंदना करने पहुचे हैं राष्ट्र नायक जननायक पृधान मंत्री नरेंद्र मोदी और इस वक्त आप जो तस्वीरें देख रहे हैं पृधान मंत्री मोदी राष्ट्र की ओर से इस संध्या काल के शुभ मुहूर्त में आज बहुत ही पवित्र दिन ये इस वक्त जो समय का चयन किया गया है काल का चयन किया गया है वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आज क्रिश्ण पक्ष कार्तिक मास द्वितिया की तिथी जैसा कि आप जानते हैं भगवान श्री महा कालेश्वर के कापाल पर जो वि अम्ण बागते रुट्रायाँ नमस्टारा निंद्वर्पयाँ में ओम्ण श्वस्वाच्च्ण अम्ण ओम्ण श्वस्टियाइन्रू प्रतस्रवाः स्वस्टियाँ पुखा इस्वरेदा सबस्के नास्वा रम्चो अप्रिस्टनेविं फ्रश्थिनाओ करऊ सबस्दियु श्राट्व अम्भम् गुरुगं माद बुरुविष्न बुरुदेवो मैश्वना गुरुश्राप चार्प्रबुम्ब्रगं रस्पैसे गुरुय है अम्स्वस्तिवाचनम् नमस्पारानें तवर्थयाए रुद्रात्यमाला धारनम्मान ओम्त्रयं बार्वन्न याया थैं सुगंधें खुष्टिवाधनमाद गुर्वार हुग्ष अर्वांधन्ना मत्योड मोफ्षे याम ब्र आदा महा बडुत पन्ये भग्वान, इप्राक्य वाला धाराणंव फर्पयाने, ल géष ऑ लाँ वोग्वित्त मुदक्वाने,atus पर निव थि भच्त वाहन संख्न वे, विष्ट् संतर्परि आख्वान, विष्टे वाज्य नियू के वच्छ व though झ稰श रहान्व, विष्ट् Mix Northern में अश्टाम इन्योगे कली योगे कली त्रभंच रनाई भूर्णोटे वरतवाचे वरतखंदे जंबुदीबे अवन्तिकाया मिशालाचे पहां कार्मने अर्शब्धी पीडे बद्गाउतारे मासुतमादे पुन्य प्रेत्रमाचे आठतमाचे त्रष्णा पक्षे त्रोह आत्मनाऀ श enfate إिस्मरती पुराण उक्त विद्क पुन्य पलत आप्च़ मार समस्त भय व्यादे आड़ीरा यादे समस्त Kschranivानाब्तमाच उθηए भगवान-मःतले सम्त्य इवतात्सन अत्माद् Arm करिकर आदिभुतिक अध्यात्मिता। खृवधात आपो प्रक्षमना अभान सुयं वो सांबस्वदाशि वायना माद साथ्भारत्वार्साथ्ण। नम्हा खाड़ाद्षुक और नम्हान न मसंदयां आ शाज़ नम्हान मों पतक्र थैन आउ और माप्तक आयाAR पोचुटी स्वाफ्रो शेयरमन अपुरुमेलेवा सार्वाकादी वर्सों सारवाद ओम गंगणवते नवाद नमस्कारा निंव अर्भयादी ओम जयंकी मंगाआदी बद्रकाली अपादी लुर्वाथ शिपाद क्रिष्वा आप श्वजामनो बंढोर को एक ग Laboon ऑड़िग अफरंट तंसा मेंच कर दया फुजाग अग पिसके पौरा नाह सकत्याना आप्चतनिय पर्फया मिलिएं वाज पैmaybe Madhu तर नहीं फिर बुआ इंडन हम उंओ नहींदी एम्या सनतना ओक आलकाने नहींदा। कोजिन एनभा नहींदाना। स्राप्भ युक्शया मार जालन हमा कि आ युष इंगर आ युष श कर दो थान कर आ यह ता जार कि लगा जुआ कर दो Todo दो आइं निध्याम भेश्याम नगलने घरिववां चारुचंद्धा अधांचाम रान्वा राजवच्वघ्वा रांग्र्वद्धा हिदियास्तार प्रसांधा प्रिश्वाद्यां घृआवा न्माने प्रिश्वाद्यां विस्वाद्यां विच्वार्ण जैड्यां पंचा भात्रां घ्रां ओम नाहस्ते व्यत्रा मन्या वफो ठरीक वे नमाहा. अभुध्याम उताते नमाहा. महानगत जिवामैन्षयम्भू महात्ताईशयो जो तरिम्धिता ब्यानम प्यामि. नमस्तानिम प्यामि. चन्दानम्म. वत बात्तम पर smells till आनीसे सोरें इस्वाइं सर्मान आशित्वाहएं मात्तरक नहां इस्वामृ ऐस्वार्थ सुन स स्ट्वां क्रेवा फादिस्वामृ ठाबाइ छिग्धु मांता मुच्छता प्रियोही रभोगभे प्ल्य दिवावं यायाई एंपरिभाता माना अस्तप्णादिया प्योना इविच्वावन प्ल्वावन गोचं प्ल्य प्ल्य विश्वता सुगंधी जब्यं मर्पयाने अग्वार महाताली स्रमोल च जोलान्ज देटन प्योलवाद रर्चत बिल्पत्र री हाणिण फिल कर बाट फराम् सी पर घंदे नहीं और फसे और टूंग最 फिल नहीं और नहीं ओंदे ओर प्रकर जूम विल ओर से असे असेिप्स फांप त्हुरेव भंस सोके त्होरा और भी लडीजे आड़ टिनांग राद के पूजाद हम पुषपर रतिगल रतिग्दा सेवंतिकाव पुष्मार्णागा नाच्याई, उड्मला गलादकर वेलादा पुष्माई, बिल्लाप्रदार तुलसे नलवालवे, साम्कुझयावि जगली स्वरावे, दासेद्धा पुष्मामार्पयावे. पुष्मार्पयावे, पुष्मार्पयावे, आच्पर्यम गोपं समर्पयावे, धीपं समर्प Finnish, दीपं समर्तिध्यं दीप ध्यख़ दिवित्यां दीम। इर आभ उम्या Dá आप्या और करिणिन बेष्मया आमाप्या ऑटन्रोगा नलेप्यक्ति आभ मेन अनक्ति हं हुआ उब材 एफ पांई ढॉम एईस्वा ओम पर एस्वाफ अम व्हुत पांईस्वा ओम बिखां ओम्जाग इसवां ऑंसमाना इस्वां ओम्टम्रीन मां ंम पूर वोर्भस वरों इस था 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 उच्छार वाट सॐधार व्यान अंधरोगना रखी दिविया आंगा मर था रामे कांगरा निंजमार था रामे यह पस्टन समार थावे आप पुरू घंजाता गोपा कितार्य दल्भायान ना मुखान किरसा जेतें बाहों कि मोरू पाना हुजेते अम वस्रम्बान चाक्पुरू घंजाता गोपान किरसा जेतें बाहों नेमोरू पादा उचे जे द्वस्रम्दा आपयामी आपुशनार्थे नंदाच्छ अलवात्यामी आम्तिगंपकंट्धाम है सुवन्देन् पुष्टिवर्डणम्बुर्वर्वं गनानुत्योय माम्रताध्ष्ट्वंड़्वान्हाद्व्ध्वान् पुष्टेस्थुर्णदेब्ग्वान महाकाले सुराए नवाहान् वस्तं समरपयामे, गंधाच्छा दमरपयामे, आराथिकम्भाम् वस्तं समरपयामे, आराथिकम् दमरपयामे, आर्थिकम् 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 दमरपया सांगाय साहपरिवारायमाद आरातिकं अरपयामें सिख्लेष्परनम्म अरातिकं अरपयामें पूर्शआय नित्मः अहाँ डेवाय बाहे, अनुलयॵत् यद्यायम् इस्वरिश रभ वुन्म कोड्रातिकं अरपयाम् अरपयाम् सिख्ल्वत्वियू। जानिकानिस्वापानि मताथनिय। पठे श्वेसरय यत्वुजितं मया दिवात परेपुरनम्ता यक्षा स्वनुपाया इना जे तुपाया सुना आना आया विव्याय दिवाय दिगंब आया तस्पयका आया आवाषिवाया इस आजया को दो ते तृ ने पाले शिवंग्रिश्ट्वाद टिशी आपडिनश्यती आजयं मकटमाप्यानि शायानि सप्त जन्मनी ग्रुद्वाइंच असक्त्वादां नवांगोडे जदेरपे वन्जपोडे अन्दर्गानां तरकारां शिवाराइंच अचामा था नमस् कि अपयांब ए इद्टोर्प अप्रोड़ का फे अंड अप्रुच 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 निए और यल्ड वयदी आपर हुड आप्र्वाकर अप्रुच धर्भार्व से अभड अविक वेश्ने लार्वां और वहाच अभाटर्व जाओए अप्रुच धरुच अरवकि ऐसो, नानियों में सद्भावनाओ, लेहनाओ, रव्मातादी जेह थारुद वक्तर वक्ते बाते हारा महादी और भी पर उत्य नहीं पुदान मंतरी नरेंद्रमोदी ने विधिवत पूजा आर्चना की भगवान महाकाल के दर्बार में पहुचे है राष्ट निर्माड के संकल्पना को साकार करने के लिए राष्ट निर्माड की संकल्प की सिद्ध के लिए जगत गुरु भारत की संकल्पना को मूर्त रूप देने के लिए और साथ ही साथ जो विख्षित भारत का सपना उन्होंने देखा है उसको धरातल पर वास्तविक्ता में पर्णती देने के ये संकल्प से सिद्ध के लिए आये हैं ये हमारी ही संस्कृती है जो कहती है कि धर्म का धर्म की जय हो अधर्म का नाश हो प्राडियों में सद्भावना हो विश्व का कल्याण हो राष्ट निर्मार के संकल्पना के साथ और विश्व कल्याण की कामना के साथ इस समय प्रधा जो ये दृष्ष आप इस वक्त देख रहे हैं, आपको ये समझना बहुत ही आवश्यक है कि ब्रम्भांड का एक खेला ऐसा शिवलिंग जिसका आप इस वक्त दर्शन कर रहे हैं, जो दक्षणा भी मुख है, यानि जो दक्षण की ओर मुख किये हुए हैं, आप और हम सभी जानते हैं कि दक्षण की दिशा होती है, वो यम की होती है, यम राज की होती है, लेकिन जो यम को भी जीत ले, जो काल को भी जीत ले, वही है महा कालिश्वर भगवान आशुतोष, और इस महान शिवलिंग के ठीक उपर, श्री यंत्र स्थापित है, जो इस वक्त दिर्श पूरा का पूरा जो शुव परिवार इस अद्भुत दक्षना भूमखी ब्रंभान की इस अनोखे शिवलिंग में विद्यमान और इस मंदीर के निर्माण की समय सीमा तो शायद हम आपको बता सकते हैं लेकिन इस जियोतिर लिंग के आविरभाव की जो समय सीमा है उस तक अभी तक कोई भी पहुँच पाने में समर्थ नहीं हुआ है और ये जो ध्यान की स्थिती है जिसमें शडक्षर मंत्र या फिर पंचाक्षर ये मंत्र का ध्यान किया जाता है वो बहुत ही अध्भुत मंत्र जिसमें हर अक्षर कुछ नकुछ संदेश कुछ नकुछ शक्ती लेकर के आता है और अब उसी शडक्षर मंत्र को एक एक शब्द के अर्थों के अनुसार शडक्षर मंत्र की जो उच्चारण विती है उसको कहने का मैं प्रयास करता हूं ओम् कारं बिंदु संग्युक्तं नित्यं ध्यायंतियोगिनह कामदं मोक्षदं चैव ओम् काराय नमो नमह नमंतिर्षयो देवाह नमंत्यप्सरसाम गळाह नरा नमंतिदेवेशं नकाराय नमो नमह महादेवं महात्मानं महाध्यान परायनं महापापरं देवं मकाराय नमो नमह शिवम शांतं जगन्नाथं लोका नुग्रह कारकं शिवमेक पदं नित्यं शिकाराय नमो नमह वाहनं व्रिशभो यस्यह वासुकिही कंठ भूशणं वामे शक्तिधरं देवं मकाराय नमो नमह यत्रतत्र स्थितव देवह सर्व व्यापी महेश्वरह यो गुरुह सर्व देवानां म्यकाराय नमो नमह शडक शर्मदम स्तोत्रम या भठेचि वसन्यधव शिवलोप मवापनोती शिवे नसहमोदते शिवाय नमह शिवलिंगाय नमह और इस ध्यान की मुद्रा में सबसे जो संकल्पना है सनातन संस्कृति की वो विश्व कल्यान की है सत्यम शिवम सुंदरम की है और ओम नमह शिवाय का महा जाप ये पंचाक्षर जो है इसका जाप करने से नकेवल प्राणिमात्र को ग्यान श्री सिद्ध और सभी मनुकामनाओं की पूर्ती होती है बलको उसके संकल्प की भी सिद्धी होती है समूचे राष्टर की ओर से विकसित राष्टर के सपने को साकार करने के लिए विश्व कल्यान की कामना को कर चरितार से करने के लिए और भारत को आत्मनेर भर भारत के साथ साथ एक भारत, शेष्ट भारत, समुन्नत भारत और जगद गुरु भारत की संकलपना को साकार करने के लिए इस समय प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी आराधना कर रहे हैं, साधना कर रहे हैं महाकाल के दरबार में जो पंचाक्षर हैं ओम नमहशिवाईन के अलग-अलग शब्दों के अलग-अलग अक्षरों के अलग-अलग अर्थ होते हैं नागेंद्रहाराये त्रिलोचनाये भस्मांगरागाये महेश्वराये नित्याये शुद्धाये दिगंबराये तस्मये नकाराये नमह शिवाये मन्दाकिनी सलिल चंदन चर्थिताए, नंदीश्वर प्रथमनाथ महेश्वराए, मन्दार पुष्प बहुपुष्प सुपूजिताए, तस्मय मकाराए, नमह शिवाए शिवाए गवरी बदनाप्ज वरिंदा, सुर्याए दक्षा ध्वर नाशकाए, श्री नील कंठाज वरिशद ध्वजाए, तस्मय शिकाराए, नमह शिवाए वशिष्ट कुम्भोद भोगोत मार्य, मुनींद्र देवार चितशे खराए, चंग्रार क वैश्वा नर्व लोचनाए, तस्मय वकाराए, नमह शिवाए यग्य स्वरूपाए, जटाधराए, पिनाक हस्ताए, सनातनाए, दिव्याए, देवाए, दिगंबराए, तस्मय वकाराए, नमह शिवाए पंचाक्षर मिदंपोन्यम, या पठेच्छिसव सन्निधो, शिवलोकम वापनोती, शिवे इनसह मोधते, जो सत्यम सिवम सुन्दरम की कलपना है, जो सत्यम सिवम सुन्दरम की संकलपना है, जो सत्यम सिवम सुन्दरम की संकलपना को साकार करने की संकलप और सिध्धी है, वो और मजबूत होती है, और द्रण होती है, जब हम अपने राष्टनायक को देखते हैं, कि प्राण प्रण से राष्टनिर्माण में अहरनिश्ट अपना सर्वस्व नियुचावर करने के लिए स्वयंग प्रस्तुत हैं और दूसरों को प्रेरित करते हैं, प्रण मंत्री नरेंद्र मोदी कर्म परायन प्रण मंत्री नरेंद्र मोदी का ये धर्म परायन स्वरूप जो कि समूचे विश्व को सनातन संस्कृती भारत भारतियता के रूप में स्थापित करता है, जो भारत भारतियता के परिभाशा को पूरे विश्व के सामने रखता है और वो परिभाशा है हमारी ही संस्कृती है जो कहती है वो सुधय वो कुटुम्बकम अजे भगवान श्री महा कालेश्वर जो काल की सीमा से परे हैं काल समय घड़ी इस सब कुछ चक्रों में चलता है चाहे वो दिन का चक्र हो मास का चक्र हो वर्ष का चक्र हो जीवन का चक्र हो या फिर श्रिष्टि का चक्र यही चक्र अनंतता का प्रतीक भी है और भगवान श्री म कि जो पीछे का जो दर्शन है वो अत्यन्ति हुमहत्पुन है तुद्धानमंत्री नरेंट्रमोधी ज्यानमЗдra में इसवक्त ध्यानस्त भगवान Shift महाकालिश्वर के प्रांगन में और कहा जाता है कि भगवान Shift योगिंगियों को ही प्राप्त होते हैं और योगी जन उन्हें ध्यान से ही प्राप्त कर पाते हैं जीवन की इस चक्रिय गति में ही श्रिष्ट की संरचना या श्रिष्टि का रहस्य समाहित है और इसी चक्रिय गति से मुक्ति पाने का जो उपाय है वो भगवान शी महाकालेश्वर के चरणों में उनकी शरणा गति में हो सकता है ये जो दृष्य है वो सिर्फ संस्कृती नहीं है सिर्फ संस्कार नहीं है वो परम विज्ञान है क्योंकि भगवान महाकालेश्वर स्वयम विज्ञान के देव हैं संपूनर कलाओं के देव हैं और आपने देखा कि किस तरह से पूजन अर्चन का जो कारिक्रम है संध्या के स संक्षिप्त, पूजन अर्चनकर देश और राष्ट की ओर से संपूर्ण विश्व के कल्यान और समुद्भव की प्रार्थाना की और इस राष्ट को उन्नती और समुद्भव के मार्ग पर जाने की प्रार्थाना वंदना भगवानश्य महाकालिश्वर से अध्भु माभारती का भाल माभारती का ललाट गर्व से और उन्नत हो जाता है जब भारत और भारतीएता की धर्मध्वजा पूरे विश्व में लहराती है और दिश्ष्वत तोर से अगर देखे तो भगवानश्य महाकाल के दरवार में आकर इस तरीके से राष्ट निर्मार के संकल विश्वास होता है इस समय रक्षा सूत्र बाधा जा रहा है प्रधान मंत्री जननायक राष्ट्र सेवक प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी को और अगर देखें तो भगवान शिव वास्तों में विलक्षण देव हैं शिवसत हैं शिवसाश्वत हैं शिव आदी हैं शिव अन भगवान भोलेनात और कालों के काल हैं भगवान महाकाल और भगवान महाकाल के दरवार में पूजा अर्चना आराधना कर दानमंत्री में द्रमोदी समय गर्वगरी से प्रस्थान कर रहे हैं और आज उसनातन संस्कृति और भारत भारतियता के एक और प्रकाश स्तंभ का भी लोकारपड होगा ये भी सनातन संस्कृति के लक्ष से और विश्व में भारत की बढ़ती हुई शक्तिवोध और भारत के नए स्वरूप को परिलक्षित करेगा इसको परिक्रमा कर रहे हैं और भगवान शंकर के वाहन लंदी के वगल में इस समय ध्यान कर रहे हैं प्रधान पश्यन्तु मां कष्यट दुख भाग भवित ये प्रार्थन ये अभ्शंत ये आराधन प्रधानवंत्री नरेंडर मोदी की भगवान श्री ननदीश्वर को स्वयं धार्म का स्वरूप माना जाता है अपनी मानेता को अपनी कामनाओं भगवान श्री नंदिश्वर के कान में कहने की जो प्रथा है वो अत्यंत प्राचीन है। भगवान श्री नंदिश्वर का आश्रय लेकर के भक्त उनके कानों में अपनी मनो कामना को कहते हैं। कितना अद्भुत भाग गया है उनका कि वो सदा भगवान श्री नंदिश्वर के सम्मुख ही रहते हैं। कर्वान श्री नंदिश्वर के सम्मुख एक ये रहते हैं। अलव च्योफर ना Kinवäre करो अएर टास कौने कोatti ये विजा, अलवबनल के अलोो कि भादा हम मैं आंग ये, तका सरिका एंग। सथ सम्क्राइब करना poseर अला भाल लुट करना करना धो कर दो वो इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी महाकाल के दर्वार में पूजा आर्चना आराधना करने के बाद प्रस्थान कर रहे हैं साथ में हैं मद्यपुदेश के राजयपाल मंगु भाई पटेल और मुस्तमंत्री शिवराज सिंग चोहान और केंद्री मंत्री माधोर माफ करियेगा जोती राधिस सिंधिया और विलक्षन छण एक अधारण अद्भुत और अलोकिक और अकल्पनी छण समूची विश्व मानवता के लिए क्योंकि एक स्वप्नद्रष्टा के साधना का ये फल आज पूरी दुनिया देखेगी एक राष्ट्र सेवक की साधना का कर्म फल भी आज दुनिया देखेगी कर्मयोगी ने अभी आधियोगी को अपनी कार्यांजली और पुश्पांजली अर्पित की है इसके बाद राष्ट्र सेवक समूचे राष्ट्र और मानोता को कार्यांजली भी प्रस्तुत करेंगे जब वो महाकाल के लोग का लोकारपन करेंगे विश्वारपन करेंगे और इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी सनातन संस्कृती के समवाहक के रूप में जननायक के रूप में, राष्टनायक के रूप में, भारत भारतियता के धोजवाहक के रूप में महाकाल के दरबार में पहुचे हैं और पूजा आर्चना कर अब यहां से महालोग के लोकारपन के लिए प्रस्तान कर रहे हैं इस वक्त जो आप दिरिश्वर देख रहे हैं आपने एक चीज महसूस की होगी कि प्रधानमंत्री नीचे महा कालिश्वर के शिवलिंग से उपर आये हैं ये बहुत ही समझने की बात है कि ये जो शिवलिंग है वो धर्ती के नीचे विद्द्यमान है ये पूरा का पूरा अभी शिखर जो आपने दर्शन किया उसके उपर सबसे उपर नाग चंदरिश्वर भगवान विराजमान है और उसके बीच में ओंकारिश्वर भगवान और सबसे नीचे महा कालिश्वर भगवान विद्द्यमान है ये शिखर का अद्भुद दर्शन, कहते हैं कि शिखर के दर्शन से ही जियोतिरलिंग के दर्शन का फल प्राप्त होता है और इस पूरे विश्वास के साथ आप इस त्रिश्र का दर्शन कर सकते हैं कि आपको भगवान स्री महा कालिश्वर के दर्शन का ही फल प्राप्त हो रहा है मात्र शिखर दर्शन से सबसे उपर नाग चंदरिश्वर जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक बार नाग पंचमे के दिन भक्तों को विग्रह के दर्शन होते हैं इसके नीचे यानि मध्य में ओंका रिश्वर महादेव विराजमान और सबसे नीचे स्वयंभू महा कालिश्वर विद्यमान प्रम्हांड का एक अनोखा दृष्य प्रम्हांड का एक अनोखा जियोतिरलिंग जिसका दर्शन इस वक्त आप कर रहे हैं ये ऐसा द्भुत्स्थान चहापर एक नहीं 84 शिवलिंग विद्यमान है अस्ट भैरो विद्यमान है एकादश रुद्र विद्यमान है द्वादश आदित विद्यमान है छे गडिश और 24 देवियां इस प्रांगण में विद्यमान है शिप्रा, नील गंगा, नव नदी और गंधवती ये चार पुंड सलिला आत्यंत पवित्र नदियां यहाँ पर विद्यमान है देव मंडल तीर्थ एक योजन में विस्तार प्राप्तप करता है एक योजन मतब समझाब करीब 12 किलो मीटर की परेधी इसको कहा जाता है कि य स्वयम भूजयोति लिंग का परिधी, ब्रम्भा, विष्ण, साक्षात यहाँ पर विद्यमान है भगवान शिवत विद्यमान है ही है भगवान विष्ण कहा जाता है यहाँ पर दस नामों में से दस विग्रह के रूप में विद्यमान है और स्वयम इस अवंतिका को विष पाप नाशन की ये जो नाम है वो बहुत ही पवित्र माने जाते हैं और वो नाम श्रमर करना बहुत आवश्यक हो जाता है इस मंदिर के परिसर से वो नाम है वासुदेव, अनन्द, बलराम, जनार्दन, नारायन, रिशीकेश, वाराह, धरनी धरर, वामन और शेश शाई ये भगवान श्री विश्ण के दस नाम और दस विग्रह और दस विग्रहों के रूप में भगवान विश्ण यहाँ पर विद्दिमान जहाँ पर महा कालेश्वर निरंतर उन्हीं भगवान विश्ण के ध्यान में रत रहते हैं यह महाकाल महाकालेश्वर मंदिर के प्रांगण का आदभुत नैना भिराम द्रिश्य आप देख रहे हैं और भगवान शंकर यह समूचे श्रिष्ट के कल्याड के लिए जो उन्होंने हला हलका पान किया ऐसा भी समूचे श्रिष्ट में करने वाला कोई भी व्यक्ति नहीं था और इसो को श्रिय अटल जी ने कहा कि मैं आदि पुरुष्ट निर्भैता का वर्दान लिये आया भूपर पैपीकर सब मरते आये मैं अमर हुआ लो विश्पीकर अधरों की प्यास बुझाई है मैंने पीकर वह आग प्रकर हो जाती दुनिया भसबसात जिसको पलभर मे ही छूकर भैसे व्याकुल फिर दुनिया ने प्रारंभ किया मेरा पूजन मैं नर नाराएंड नीलकंठ बन गया तो इसमें क्या संशय तनमन हिंदू